स्वागत है सभी का teachers adda पर और इस वक्त आ रही है बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन से एक बड़ी खबर। 25 ऑफ अक्टूबर को आपकी जो सब्जेक्ट वाइज कट ऑफ है वो लॉन्च हो गई है और उसकी लिस्ट आ गई है। तो फटाफट से देख लेंगे। स्कूल टीचर जो आपका रिटन ऑब्जेक्टिव टेस्ट एग्जामिनेशन हुआ था उसमें सारे सब्जेक्ट्स की कट ऑफ आ गई है। तो कट ऑफ एक बार चेक कर लेते हैं। क्लास फर्स्ट टू फिफ्थ में अगर हम देखें तो जनरल सब्जेक्ट्स उर्दू और बांग्ला की आई है, तो उसमें जो अनरिजर्व्ड कैटेगरी है उसमें आपकी 67 है, उर्दू में 54 है, बांग्ला में 62 है। ऐसे ही आपके पास और भी कैटेगरीज हैं। आपके पास कैटेगरीज हैं जैसे कि अनरिजर्व्ड फीमेल में अलग है, E W S, E W S female में अलग है, ई बी सी में भी फीमेल में अलग है, बी सी में भी फीमेल में अलग है, एस सी में फीमेल में अलग है, एस टी में भी फीमेल में अलग है और बी सी एल है। ऐसे ही आपकी जो cut off wise cut off marks है नाइन टेंथ कैटेगरी में अगर मैं सब्जेक्ट वाइज देखूं तो हिंदी में जो अनरिजर्व्ड कैटेगरी में कट ऑफ गई है वो 55 है, बंगाली में 52, उर्दू में 58, संस्कृत में 67, अरेबिक में 47, पर्शियन में 50, इंग्लिश में 59 गई है। ठीक है, नॉट इवन 50%। हमारा जो एग्जाम का लेवल था वो जाहिर सी बात है काफ़ी अच्छा खासे स्तर का आया था, तो 120 में से आपकी जो कट ऑफ है वो 59 गई है फॉर अनरिजर्व्ड कैटेगरी। अगर हम फीमेल में देखें तो 49 है, ऐसे ही ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में भी डिवीजन है, तो सारे सब्जेक्ट्स में आपको जो है घटती हुई यहाँ पे नजर आएंगी। उसके बाद अगर हम बात करें एस टी में एकदम से आपकी बढ़ गई है, यहाँ पर 45 हो गई है। ठीक है, अगर हम बात करें साइंस में तो आपकी 50 गई है, मैथमेटिक्स में 72 है। सबसे ज़्यादा अगर हम देखें नाइन टेन कैटेगरी में तो मैथमेटिक्स में हमें दिखाई दे रही है 72। ठीक है, सोशल साइंस में 74 है, इसमें भी ज़्यादा ही है, दोनों में ही ज़्यादा है। सबसे ज़्यादा सोशल साइंस में 74 और मैथ्स में सेकेंड नंबर पे हाईएस्ट है 72। सबसे कम अगर हम मान के चले तो यहाँ पर आपको जो है आ, हिंदी में दिखाई दे रही है अनरिजर्व कैटेगरी में 55। चलिए आगे बढ़ते हैं। कट ऑफ मार्क्स जो हैं आपके इलेवन ट्वेल्थ में भी कैटेगरी वाइज दिए गए हैं, आप ऑफिशियल वेबसाइट पर चेक करके वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो आपको कम कट ऑफ देखा गया है वो 39 देखा जा रहा है और 39 बहुत सारी लैंग्वेजेस में है। 39 गया अपना हिंदी में, ठीक है, 39 गया अपना मैथिली में, 39 आपका यहाँ पर प्राकृत में भी और फिजिक्स में भी गया है। मतलब ये चार सब्जेक्ट्स हैं, चार डिसिप्लिन्स हैं जिसमें आपका 39 कट ऑफ गया अनरिजर्व्ड कैटेगरी में, और फीमेल का अलग है इसमें। और अगर हम सबसे ज़्यादा कट ऑफ मान करके चलें तो सबसे कम है, और सबसे ज़्यादा कट ऑफ मान करके चले तो मतलब बढ़िया मार्क्स हैं इसमें, और ये मार्क्स हैं अपने 61। ठीक है, तो 61 इंग्लिश में हम देख सकते हैं जिसमें सबसे ज़्यादा मार्क्स की ज़रूरत है। तो ये आपकी कैटेगरी वाइज कट ऑफ है, आप इसे देख लीजिएगा। साथ में मैं आपको बता दूं जैसे सब्जेक्ट वाइज है आपका Bhojpuri, Magahi, music, history, computer science, entrepreneurship, business studies, accountancy, और भी हैं। तो अगर आप नीचे लिस्ट देखोगे तो और भी आपको दिखाई देगा, जैसे 70 भी हिस्ट्री में देखा गया है, कंप्यूटर साइंस में 63 है, सिक्सटीज़ में और भी सब्जेक्ट्स हैं जैसे अकाउंटेंसी, बिजनेस स्टडीज़ भी हैं, और 39 में भी और सब्जेक्ट्स आ जाते हैं जैसे केमिस्ट्री आ गया, फिजिक्स केमिस्ट्री दोनों ही है, psychology, sociology, philosophy, political science, botany जैसे सब्जेक्ट्स देखे गए हैं, म्यूजिक जैसे सब्जेक्ट देखा गया है। तो सबसे बढ़िया कम मार्क्स है इसमें, तो ये हम यहाँ पे देख सकते हैं। और यहाँ पर अगर हम देखा जाए तो कुछ नोटिफिकेशन है, नोट में दिया हुआ है एनए का अर्थ अभ्यर्थी उपलब्ध नहीं है, नॉट अवेलेबल, अभ्यर्थी उपलब्ध नहीं है। सेकंड, वैसे अभ्यर्थी जिनको लिखित परीक्षा में अपने आरक्षण कोटि के कट ऑफ अंक प्राप्त हुआ है परंतु उनका अनुक्रमांक सफल अभ्यर्थियों की परीक्षा फल की सूची में अंकित नहीं है, जिसका कारण यह है कि लिखित परीक्षा वस्तुनिष्ठ के कुल प्राप्तांक समान होने की स्थिति में पहले उम्र और उम्र में समानता होने पर देवनागरी लिपि में वर्णमाला के अनुसार नाम वाले उम्मीदवार को वरीयता दी गई है। ठीक है, थर्ड पॉइंट बोला गया है वैसे अभ्यर्थी जिनको लिखित परीक्षा में अपने आरक्षण कोटि के कट ऑफ अंक से अधिक प्राप्त हुआ है परंतु उनके द्वारा समर्पित दस्तावेजों या प्रमाण पत्रों का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में जो सत्यापन में विसंगत या अयोग्य पाए जाने अथवा भाषा विषय में अर्धांक प्राप्त होने के कारण जो है परीक्षा फल में सफल घोषित नहीं किए गए हैं। तो कुछ डिस्क्रिपेंसी भी देखी गई है और ये सिग्नेचर आ गए हैं। हैविंग सेड दैट, हमने बहुत सारी एडवर्सिटीज़ देखी है इस परीक्षा में, बहुत हाई कट ऑफ भी है, बहुत लो कट ऑफ भी गई है। अब आपने ध्यान रखना है कि हमारे जो दूसरा चरण है उसमें जैसे इसमें बहुत सारे पद जो हैं भरे नहीं गए हैं, नेक्स्ट फेज में ऐसा हाल ना हो, सारे के सारे पद भरे जाएं, सारी की सारी वैकेंसी अपनी हो, जल्दी से हमारी जो है ज्वाइनिंग वगैरह हो, तो उसका ख्याल रखते हुए अगर आप तैयारी करना चाहते हैं एक विशिष्ट एक अच्छे रूप में, तो वर्ग छः से आठ, नौ से दस और ग्यारह से बारह, इन सभी सब्जेक्ट्स पे आपको जो है वैकेंसीज मिल जाएंगी। आप जो है आगे बढ़ने के लिए हमारे बैचेस में इनरोल करने के लिए यहाँ टिकर में नीचे नंबर दिया गया है, इस नंबर पे कॉल करें और यूज़ करें code Y four four nine maximum discount के लिए। थैंक यू सो मच, धन्यवाद। वीडियो शेयर कीजिएगा, मैं आपको मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में।